हाय दोस्तों, आज जिस प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूँ ना मैं, ये प्रोजेक्ट का नाम है DOSTI EDEN. ये THANE वेस्ट में ब्रह्मांड लोकेशन में बना रहे हैं। अभी इसका पाइलिंग चल रहा है और दोस्ती रियल्टी वैसे भी करीबन चालीस से पचास साल पुरानी कंपनी है और काफ़ी रेप्यूटेड कंपनी है। जहाँ जहाँ पे भी इन्होंने कंस्ट्रक्शन किया है सारे जगह पे कस्टमर एक लेवल पे देखें तो बहुत अच्छी तरह से सेटिस्फाइड हैं। ऑन टाइम डिलीवरी का इनका अच्छा रिकॉर्ड है और प्राइजिंग भी इनका काफ़ी अट्रैक्टिव है। तो आज जो मैं दिखाऊंगा आपको DOSTI EDEN. अब कुछ डिटेल बता दूं आपको कि छत्तीस छत्तीस माले का दो टावर है, टू बी एच के और थ्री बी एच के, दो टाइप की फ्लैट बना रहे हैं। टू बी एच के में अप्रॉक्स सिक्स फिफ्टी यानी साढ़े छः सौ स्क्वायर फुट का, सात सौ स्क्वायर फुट का और आठ सौ बीस स्क्वायर फुट का, तीन साइज़ का टू बी एच के है। और three B H K nine fifty and one thousand and fifty approx, साढ़े नौ सौ और एक हज़ार पचास स्क्वायर फुट का दो टाइप का थ्री बी एच के है। और लोकेशन तो मैं बता चुका हूँ। इसमें व्यू एक साइड का क्रिक व्यू आता है आपको और एक साइड का येऊर हिल्स का व्यू आता है। अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये इनका fully furnished done up fully interior किया हुआ थ्री बी एच के है कि इसका साइज आप देख लें, कारपेट देख लें। इसके बाद मैं आपको टू बी एच के दिखाऊंगा। तो फिर आइए देखते हैं DOSTI EDEN का ये थ्री बी एच के किस टाइप का है। यहाँ से स्टार्ट होता है फ्लैट और मैं आपको पहले डाइनिंग एरिया दिखाता हूँ कि कैसा है, उसके बाद फिर मैं आपको किचन एरिया दिखाऊंगा। ये आप देख सकते हैं डाइनिंग है इसका, और डाइनिंग के बाहर एक खूबसूरत बालकनी दिया हुआ है। करीबन छः से सात फुट का बालकनी है। आप बालकनी देख सकते हैं पूरा, इनको दिखाओ ऊपर नीचे। और यही सेम जो व्यू दिख रहा है ना, ये ग्राउंड फ्लोर पे सैम्पल फ्लैट बना हुआ है। और फ्लैट दिखाने का रीज़न ये है कि आपको ये दिखा रहे हैं कि व्यू आपको क्या मिलने वाला है यहाँ से। मैं अभी विंडो के साइड से आपको पूरा फ्लैट दिखाता हूँ और बताते चले जाऊँगा कि किचन का सेटअप कैसा किया है। अभी इन्होंने जो किचन रखा है ना, ये ओपन किचन बनाया हुआ है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपका वॉल आ जाएगा और इस तरफ आपका वॉल हो जाएगा। यहाँ से आपकी एंट्री, मतलब एंट्री करते ही थ्री बी एच के में किचन आपको पहले मिलता है राइट हैंड साइड पे। इसमें गैस प्लेटफॉर्म, सर्विस प्लेटफॉर्म दिया हुआ है और यहाँ पे वॉशिंग मशीन का प्रोविजन किया हुआ है, फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन का। इधर भी कोई छोटा स्पेस है, तो यहाँ पे इन्होंने इलेक्ट्रिकल सेटअप के हिसाब से किया हुआ है। अभी मैं अंदर से दिखाता हूँ। जनरली पहले जो होता था ना, रो हाउस, बंगलो, ऐसे में ये सिस्टम होता था कि किचन स्टार्ट में दे देते थे, चाहे सर्वेंट लोग जब आते हैं तो उनको घर में एंट्री करने की ज़रूरत ना पड़े और पूरा बेडरूम में आने का और हॉल में आने की ज़रूरत नहीं पड़े। इसलिए अभी तो जो luxurious three B H K two B H K बन रहा है उसमें ये चीज़ें देखने को मिल रही है कि स्टार्ट में ही किचन दे देते हैं ताकि सर्वेंट रूम यहीं से काम करे, सर्वेंट लोग और निकल जाएं। जैसे कुछ जो बर्तन धोने वाले हैं, कपड़े वाले हैं या फिर जो खाना बनाने वाले हैं, उनको घर के अंदर आने की परमिशन नहीं है।
हॉल जो है इसका लिविंग डाइनिंग एरिया पूरा एल शेप में है। आप देख सकते हैं सामने टीवी यूनिट, सोफ़ा वगैरह लगा हुआ है जो लिविंग एरिया है, और ये डाइनिंग एरिया दिया हुआ है। फुल्ली फर्निश्ड आप जब करते हैं तो आपको फ्लैट में कितना स्पेस मिलता है मूवमेंट करने के लिए, ये इंटेंशन से कोई भी डेवलपर एक सैम्पल डेमो फ्लैट बनाते हैं, बाकी स्पेस आपको एक समझ में आ जाता है। दूसरा ये इसका कॉमन वॉशरूम है। जब आप लिविंग डाइनिंग से अंदर आते हैं तो राइट हैंड साइड पे आपको कॉमन वॉशरूम मिलता है, ये आप देख सकते हैं। इसमें हाइट भी अच्छा दिया हुआ है, बहुत ही प्रॉपर दिया हुआ है। स्टार्ट में आपको वॉश बेसिन दिया हुआ है, कमोड है, और लास्ट में आपको बाथ एरिया दिया हुआ है। मैं आपको अंदर से एक बार दिखाता हूँ, अंदर से आप देख लें। इसके बाद हम देखते हैं इसका तीनों बेडरूम कैसा दिया हुआ है। इसके जस्ट अपोजिट में आपको पहला बेडरूम देखने को मिल रहा है जो कॉमन, ये भी मास्टर बेडरूम है। बेडरूम में जैसे एंट्री करते हैं तो एंट्री करते ही आपको राइट हैंड साइड पे इसका वॉशरूम देखने को मिल रहा है। उन्होंने डिज़ाइन किया है कुछ अपने हिसाब से, बट स्पेस आप समझ सकते हैं कि कितना स्पेस आपको मिल रहा है। पैटर्न यही रहेगा, यहाँ पे आपको बाथ एरिया रहेगा, यहाँ पे आपको कमोड रहेगा, और पीछे आप देखें तो आपको बेसिन मिल जाता है। इधर आ जाओ, अंदर आ जाओ, इस तरफ आपको बेसिन मिल जाता है। तो ये आपको बाथरूम का साइज रहेगा जो थोड़ा सा कंपेयर करें तो कॉमन वॉशरूम से थोड़ा सा छोटा है। उसके बाद बालकनी का जो कंसेप्ट है वो हॉल में दिया हुआ है। आप देखें तो छः से सात फुट का बालकनी था जो मैंने आपको दिखाया। बेडरूम में कोई भी बेडरूम में बालकनी कंसेप्ट नहीं है। यहाँ पे आप देखें व्यू आपको आने वाला है फॉरेस्ट का और वैसे ही सिटी का, बट आपको बालकनी बेडरूम में नहीं आएगा। थोड़ा सा मैं आपको विंडो के साइड से दिखाता हूँ तो आप प्रॉपर साइज देख पाएंगे। ये किड्स बेडरूम के हिसाब से उन्होंने डिज़ाइन किया हुआ है। आप चाहें तो इसको गेस्ट बेडरूम बना सकते हैं या ओल्ड एज के लिए बना सकते हैं, डिपेंड आपके ऊपर, लेकिन इन्होंने किड्स के हिसाब से डिज़ाइन किया हुआ है। अब आगे थ्री बी एच के का जो कंसेप्ट होता है उसमें एक बेडरूम कॉमन रहता है, दो मास्टर बेडरूम रहेगा। तो ये इसका कॉमन बेडरूम है। बहुत जो लग्जरी फ्लैट्स बनाते हैं उसमें तीनों बेडरूम मास्टर बेडरूम दे देते हैं। तो इसमें आपको एक कॉमन बेडरूम और दो मास्टर बेडरूम है। अभी देखते हैं दूसरा मास्टर बेडरूम किस टाइप का है। ये जो मैंने अभी दिखाया आपको पहले, ये मास्टर बेडरूम था वॉशरूम के साथ में, और ये इसका कॉमन बेडरूम है। ये कॉमन बेडरूम में देख सकते हैं कि इसमें भी एक छः बाई छः का बेड डालने के बाद अभी ओपन ओपन कबर्ड का भी फैशन है। अब देखें बहुत जगह पे आपको ओपन कबर्ड भी देखने को मिलता है जो इन्होंने यहाँ पे बनाया हुआ है। यहाँ पे भी व्यू आपको बिल्कुल पीछे का क्रिक व्यू मिलता है। और बेड रखने के बाद भी एक अच्छा खासा आपको करीबन तीन तीन चार चार फुट को चारों साइड से मूवमेंट करने को मिलता है। ड्रेसिंग टेबल, स्टडी टेबल वगैरह भी आप बना सकते हैं। इन्होंने नहीं बनाया है बट आप बना सकते हैं। इसमें इतना तो जगह स्पेस बनाया हुआ है। साथ ही साथ आप विंडो के साइड से विंडो के साइड से देखें तो यहाँ इन्होंने ओपन वार्डरोब का कंसेप्ट रखा है, ओपन कबर्ड बनाया हुआ है। तो यहाँ पे आप कवर कबर्ड भी बनाते हैं तो भी एक स्पेस कवर होने के बाद आपको तीन से चार फुट का जगह नीचे मूवमेंट करने के लिए मिल जाता है। अब आइए देखते हैं इसका दूसरा मास्टर बेडरूम कैसा है। ये मैंने कॉमन बेडरूम दिखाया, इसके पहले जो था वो मैंने मास्टर बेडरूम दिखाया। अभी देखते हैं इसका मास्टर बेडरूम सबसे बड़ा वाला कैसा है। और यहाँ से इसका थर्ड बेडरूम स्टार्ट हो रहा है और थर्ड बेडरूम से जब आप अंदर आते हैं तो लेफ़्ट लेफ़्ट हैंड साइड पे आपको पहला इसका वॉशरूम आता है मास्टर बेडरूम का, जो सबसे बड़ा मास्टर बेडरूम है। ये देख सकते हैं यहाँ पे पहले आपको वॉश बेसिन दिया हुआ है, कमोड है, उसके बाद फिर बाथ एरिया को सेपरेट कर दिया है। यहाँ पे आप कांच का पार्टीशन डोर भी लगा सकते हैं, ताकि आप अगर नहाते हैं तो पानी के छींटे उधर ना जाए। ये आप हाइट मैंने आपको दिखाया because यहाँ फॉल सीलिंग किया हुआ है, उसके बावजूद भी हाइट एकदम प्रॉपर दिया हुआ है। अभी देखते हैं अंदर का बेडरूम का स्पेस। ये बेडरूम का स्पेस की बात करें तो इसका साइज चौदह मतलब fourteen point six by ten point four यानी साढ़े चौदह बाई साढ़े दस के आसपास है, एक दो इंच ऊपर नीचे। तो साढ़े चौदह बाई साढ़े दस का कारपेट एरिया है इस बेडरूम का। तो आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं ये डिस्टेंस से कैमरे में जो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कितना रहेगा ये ये साढ़े चौदह बाई साढ़े दस बहुत जनरली बहुत कम देखने को मिलता है ये। इसमें मैं साइज़ तो आपको स्टार्ट में बता चुका हूँ। एक बार विंडो के साइड से आप देखें, इन्होंने यहाँ पे जो सेटअप किया है ना, वार्डरोब इधर ना बना के इन्होंने इस तरफ बनाया हुआ है। तो वार्डरोब के लिए भी और स्टडी के लिए इन्होंने दो ऑप्शन अच्छा बनाए। यहाँ पे आपको स्टडी के लिए और वार्डरोब के लिए ऐसा कर सकते हैं, या फिर आप अगर चाहें तो वार्डरोब इस तरफ भी बना सकते हैं और स्टडी टेबल इस तरफ बना सकते हैं। बिल्डर ने अपने हिसाब से किया है, आप अपने हिसाब से आपके इंटीरियर डिजाइनर के हिसाब से कर सकते हैं। दोस्तों ये तो मैंने आपको थ्री बी एच के दिखाया। अभी मैं इसके बाद दिखाता हूँ कि टू बी एच के का टाइप कैसा है। बाकी एलिवेशन तो मैं आपको पी डी एफ में दिखाऊंगा क्योंकि बिल्डिंग अभी लॉन्च हुआ है, रेडी नहीं हुआ है और आने वाले तीन से चार साल तक इसका सेल चलता रहेगा। तो वो आप अपने टाइम के कन्वीनियंस के हिसाब से बताएं और फिर हमें फ़ोन करें प्रॉपर्टी ख़रीदने के लिए। साथ ही साथ डिटेल भी जानना हो तो भी आप हमें फ़ोन करें, मैं और मेरी टीम आपको हेल्प करेगी प्रॉपर्टी परचेस करने के लिए। आइए अब इसका देखते हैं। मैं पहले अंदर से दिखाता हूँ इसका व्यू वगैरह थ्री बी एच के का कैसा आता है, उसके बाद फिर मैं टू बी एच के की आपको दिखाता हूँ। ये इसका अंदर से व्यू है और एक बार हॉल भी अंदर के साइड से कैसा क्या व्यू आता है वो आप देख लें चारों साइड से। और अभी मैं टू बी एच के का प्रॉपर्टी आपको दिखाऊंगा जो अनफर्निश्ड है, तो वैकेंट फ्लैट है, उसमें आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि टू बी एच के किस टाइप का है इसका। ये दोस्तों।